हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आज हम वीडियो बना रहे हैं क्या क्या फैक्टर्स हैं जो एक साइकिल की कॉस्ट को जब आप परचेज़ करने जाते हो उसको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। मतलब कॉस्ट बोल रहा हूँ, जैसे सेलिंग प्राइस ही हो गया एक तरीके से, उसको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। मतलब कॉस्ट भी इन्फ्लुएंस करती होंगे ऑब्वियसली, कॉस्ट ज़्यादा कॉस्ट लग रही है तो तभी तो सेलिंग प्राइस बढ़ रही होगी, तो उसको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग करते हैं फ्रेम से। साइकिल जिसकी बनी होती है, साइकिल में जो फ्रेम होता है उसकी कॉस्ट ऐसे बढ़ती चली जाएगी। मतलब अगर आप स्टील फ्रेम लोगे आपको सस्ता पड़ेगा, एल्यूमिनियम फ्रेम लोगे उतनी ही कॉस्ट उसकी बढ़ जाएगी, कार्बन फाइबर लोगे तो कॉस्ट उतनी ही और बढ़ जाएगी। स्टील रहता है थोड़ा हैवी रहता है पर मजबूत होता है। एल्यूमिनियम मुझे लगता है थोड़ा लाइट होता है, मतलब स्टील से थोड़ा हल्का होता है पर शायद उतना मजबूत नहीं होता। कार्बन फाइबर में आपको दोनों क्वालिटी मिलती है, वो मजबूत भी होता है और लाइट वेट भी होता है। मतलब आपको साइकिल जितनी हल्की होगी उतनी अच्छी लगेगी, ऑब्वियस सी बात है, तो आप कार्बन फाइबर पसंद करोगे, बट उसकी कॉस्ट उतनी ही बढ़ जाएगी। सबसे मतलब ज़्यादातर साइकिल स्टील फ्रेम में आती है, जो थोड़ा बीस हज़ार के नीचे आती है ना, वो आपको स्टील फ्रेम में मिलेंगी। उसके बाद एल्यूमिनियम फ्रेम, फिर कार्बन फाइबर। तो ये तो होगी फ्रेम की बात। उसके बाद आते हैं अपन लोग व्हील्स पे। आपको व्हील्स कैसे मिलेंगे? जो व्हील्स की स्टार्टिंग होती है वो होती है ट्वेंटी सिक्स इंच से। मतलब व्हील्स की जो लंबाई होती है ट्वेंटी सिक्स इंच होती है, फिर twenty seven point five inch, फिर ट्वेंटी नाइन इंच, मतलब ठीक है। तो ये व्हील्स की व्हील्स का साइज़ पे डिपेंड करता है, मतलब छोटा व्हील लेना है, उससे थोड़ा बड़ा मीडियम साइज़ में लेना है या फिर ट्वेंटी नाइन इंच में लेना है। वैसे twenty seven point five inch भी ना इनफ रहता है, मतलब एक डिसेंट हाइट मिल जाती है आपको। और ट्वेंटी नाइन इंच तो खैर बढ़िया होता है, मतलब एक अच्छी खासी हाइट मिल जाती है आपको। बाकी ये नहीं कि मतलब कम हाइट के जो लोग हैं वो ट्वेंटी नाइन इंच पे नहीं चला पाएंगे। एक्चुअली ये सीट एडजस्ट हो जाती है, ये सीट जो होती है वो एडजस्ट हो जाती है। एक्चुअली जो सीट का भी जो रहता है ना, आपको सीट कैसे एडजस्ट करनी पड़ती है, जो आपकी ये वेस्ट लाइन होती है ना, जब आप साइकिल में ऐसे पैर रख के खड़े होते हैं तो जो आपकी वेस्ट लाइन होती है वो सीट उसके बराबर होनी चाहिए। ये जो सीट है आपको एकदम वेस्ट वेस्ट लाइन के बराबर होनी चाहिए, ताकि जब आप पैडल मारो ना और जब आपका पैर नीचे जाता है तो वो एकदम स्ट्रेट हो जाना चाहिए। एक्चुअली वॉक लाइक फीलिंग आती है कि आप चल रहे हो। मतलब जब आप साइकिल जब चलाओगे तो जो आपका पैर है जब नीचे पैडल लेकर जाते हो तब एकदम स्ट्रेट हो जाना चाहिए, तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ आपकी जो साइकिल की सीट की हाइट है वो एकदम सही है, करेक्ट है। तो एक्चुअली मतलब वेस्ट लाइन पर रहती है हाइट जो साइकिल की होती है, जब आप खड़े होगे पूरा पैर रख के तो वेस्ट लाइन तक आनी चाहिए। उसके बाद व्हील्स हो गया, अब आ जाओ तो अब आ जाओ गियर्स पे। तो गियर्स भी पीछे की साइड गियर्स होते हैं, सेवन गियर्स हो सकते हैं, टेन गियर्स हो सकते हैं या नो गियर्स हो सकते हैं, मतलब गियर्स नहीं होंगे, ठीक है। मतलब जो कॉस्ट है उसकी डिपेंड करेगी कि आप गियर्स कैसे लेना चाहते हो। आपको गियर्स नहीं चाहिए, सेवन गियर्स चाहिए, टेन गियर्स चाहिए। उसके बाद भी ये गियर्स आपको चाहिए तो किसके चाहिए, शिमानो ब्रांड के चाहिए या फिर दूसरे किसी ब्रांड के चाहिए। यहाँ शिमानो एक बेंचमार्क आ जाता है कि शिमानो से जो गियर्स लगे हुए हैं उस लो क्वालिटी के हैं। सॉरी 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 जो गियर्स लगे हुए हैं वो थोड़ी लो क्वालिटी के हैं या फिर शिमानो से अच्छी क्वालिटी के हैं। मतलब एक बेंच शिमानो एक बेंच मार्क सेट सेट कर देता है। मतलब उसमें जो भी गियर्स लगे होंगे ना, या तो उससे अच्छी क्वालिटी के होंगे या उससे उससे थोड़ी कम क्वालिटी के होंगे। तो मतलब उससे भी आपकी जो गियर्स की कॉस्ट है वो इन्फ्लुएंस होगी। उसके बाद मतलब शिमानो से महँगे तो ऑब्वियसली थोड़ी अच्छी क्वालिटी होंगे, शिमानो से अच्छा ब्रांड होगा, शिमानो से थोड़ा नीचे तो क्वालिटी शायद क्वालिटी शायद उतनी हो, पर ब्रांड तो ब्रांड है, ब्रांड का भी पैसा लेते हैं ये लोग। उसके बाद है व्हील्स में भी मैंने आपको एक चीज़ नहीं बताई, भूल गया। व्हील्स में भी आपको तीन टाइप के व्हील्स मिलते हैं। जो व्हील्स का जो साइज़ होता है ना, वो तीन टाइप का होता है। एक होता है आपको सिर्फ प्लेन रोड पे साइकिल चलानी है, सिर्फ रोड पे साइकिल चलानी है, तो एकदम प्लेन व्हील्स होते हैं, मतलब एकदम प्लेन व्हील्स होंगे, वो थोड़े छोटे होंगे, एकदम छोटा साइज़ होगा उनका व्हील्स का और एकदम प्लेन होंगे, ठीक है। और उसके बाद अगर आपको माउंटेन्स, एक माउंट एम टी बी आज जो ज़्यादा फेमस होती है वो एम टी बी बाइक्स होती हैं, माउंटेन बाइक्स कहते हैं उनको। एम टी बी के व्हील्स जो होते हैं ना वो थोड़े अलग होते हैं, उनमें ना थोड़े व्हील्स में ना नोटिस करना स्पाइक्स से बने होते हैं, थोड़े बड़े बड़े स्पाइक्स होते हैं, स्पाइक्स से बने होते हैं, ठीक है। मतलब ऐसी होती है, ऐसा होता है कुछ व्हील, ये व्हील में ऐसे थोड़े थोड़े स्पाइक्स से बने होते हैं, ठीक है, थोड़े थोड़े स्पाइक से बने होते हैं एम टी बी व्हील्स में, जो माउंटेन बाइक्स के व्हील्स होते हैं। तो मतलब एक्चुअली जो पत्थर वगैरह आता है वो स्पाइक्स के बीच में चला जाता होगा, तो चलाने में थोड़ा ईजी रहता होगा गड्ढे वगैरह में। उसके बाद जो रोड व्हील्स होते हैं वो एकदम प्लेन टायर्स होते हैं उसके, एकदम प्लेन होते हैं, जो टायर्स होते हैं एकदम प्लेन होते हैं। उसके बाद ना आजकल एक नया कंसेप्ट आया है, वो आया हाइब्रिड, हाइब्रिड टायर्स का, ये हाइब्रिड, ठीक है, हाइब्रिड टायर्स का। इसमें क्या होता है, ये हाइब्रिड टायर्स होते हैं, इसमें जो स्पाइक्स होते हैं ना वो थोड़े छोटे होते हैं, ठीक है। एक्चुअली क्या, जब ये स्पाइक्स छोटे होंगे तो आपकी स्पीड थोड़ी और बढ़ जाएगी, स्पाइक्स होंगे ही नहीं तो स्पीड थोड़ी और ज़्यादा बढ़ा पाओगे साइकिल की, ठीक है। तो मतलब रोड व्हील्स इसीलिए होते हैं ताकि आपको स्पीड पकड़ सको साइकिल में। तो रोड व्हील्स में स्पाइक्स बिल्कुल नहीं होंगे, हाइब्रिड में स्पाइक्स थोड़े से कम होंगे और एम टी बी में स्पाइक्स सबसे ज़्यादा होते हैं। तो आजकल लोग हाइब्रिड बाइक्स भी लेते हैं, उसमें आपको स्पाइक्स कम से कम मिलेंगे, साइज़ कम से कम मिलेगा, मतलब होंगे स्पाइक्स पर थोड़े थोड़े होंगे, ज़्यादा बड़े नहीं होंगे। एम टी बी बाइक्स में थोड़े स्पाइक्स बड़े होते हैं। उसके बाद एक फ्लैट, फ्लैट बाइक्स भी, फैट बाइक, सॉरी फ्लैट बोल रहा हूँ, फैट बाइक्स भी होती हैं। फैट बाइक्स के जो क्या कहते हैं उनको, टायर्स, जो टायर्स होते हैं मोटे मोटे होते हैं, ठीक है, काफ़ी मोटे होते हैं ये ऐसे, जैसे ये समझ लो टायर है, ठीक है, तो ये फैट बाइक का टायर है, तो ये नॉर्मल एम टी बी बाइक का टायर हो गया, ठीक है। तो ये सीन रहता है। अब तो हमने क्या क्या कवर कर लिया, हमने व्हील्स देख लिए, व्हील्स के साइज़ का व्हील्स लेना, पहले तो आप डिसाइड करोगे आपको कैसा व्हील चाहिए, twenty six inch, twenty seven point और ट्वेंटी नाइन इंच। उसके बाद देखोगे आपको व्हील्स कैसे चाहिए, हाइब्रिड चाहिए, एम टी बी वाले चाहिए, ऑफ रोड, एम टी बी वाले बेसिकली ऑफ रोड होते हैं या फिर रोड वाले चाहिए। देखो ऐसे होता है सिस्टम।
रोड, ऑफ़ रोड, फिर बीच में आता है हाइब्रिड, ये जो टायर्स होते हैं, ठीक है। आपको मतलब रोड पे चलानी है तो रोड वाले व्हील्स लोगे, इसमें आपको स्पाइक्स बिल्कुल नहीं मिलेंगे। आपको ऑफ़ रोड चलानी है तो M T B M T B के व्हील्स होते हैं, उसमें स्पाइक्स होते हैं, या फिर आपको हाइब्रिड चाहिए, उसमें स्पाइक्स थोड़े छोटे होते हैं, तो दोनों पे अच्छी चलती है, रोड पे भी और ऑफ़ रोड पे भी। और फिर एक और टाइप आ जाता है कि फैट बाइक, मतलब टायर्स बहुत मोटे मोटे होते हैं उनके, वो थोड़ा ज़्यादा चार्ज करते हैं क्योंकि टायर्स बहुत मोटे होते हैं। तो अब ठीक है, अब गियर्स में भी यहाँ पे गियर्स होंगे और आगे की साइड यहाँ पे भी गियर्स होते हैं। यहाँ पे भी आप चाहो तो गियर्स मत लो या फिर तीन गियर्स ले लो, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे तीन गियर्स ही होते हैं जो मैक्सिमम गियर्स होते हैं। तो यहाँ पे भी आपकी चॉइस होती है कि आप गियर लेना चाहो या ना लेना चाहो। कुछ कुछ साइकिलों में क्या रहता है, आपको पीछे की साइड तो मतलब सात दस जो भी गियर्स चाहिए आपको मिल जाएँगे, आगे की साइड वो आपको ऑप्शन दे देंगे आपको गियर चाहिए नहीं चाहिए। तो यहाँ पे गियर नहीं भी होंगे, मतलब गियर नहीं होंगे, फिर यहाँ पे गियर्स होंगे, यहाँ पे गियर्स नहीं होंगे, तो उसके हिसाब से भी कॉस्ट जो है ना इन्फ्लुएंस हो जाएगी, ठीक है। गियर्स में भी मतलब शिमानो के चाहिए, शिमानो एक बेंचमार्क सेट कर देता है, उससे नीचे क्वालिटी है, सुपर क्वालिटी है, तो वहाँ पे भी कॉस्ट इन्फ्लुएंस हो जाती है। अब गियर्स में भी गियर्स का क्या हिसाब रहता है, अब गियर्स को शिफ्ट भी तो करना पड़ता है। गियर्स को यहाँ से शिफ्ट करते हैं, यहाँ पे एक साइड से पीछे वाले के होते हैं, एक साइड से आगे वाले के गियर शिफ्ट होते हैं। अब यहाँ पे गियर शिफ्ट करने होते हैं। गियर शिफ्ट, अब इसके लिए गियर शिफ्टर आता है। गियर शिफ्टर आपको किस कंपनी का चाहिए, शिमानो ब्रांड है, बेंचमार्क सेट किया, शिमानो से अच्छा, शिमानो से बुरा। तो यहाँ पे गियर शिफ्टर पे भी बात आ जाती है कि गियर शिफ्टर यहाँ पे किस कंपनी के लगे हुए हैं, कैसे लगे हुए हैं। उसके बाद आता है ये हाइब्रिड भी हो गया। फिर ये जो ब्रेक्स होते हैं, या तो जो पहले साइकिल चलती थी ब्रेक्स कैसे लगे होते थे, उसमें एक्चुअली we breaks होते थे, यहाँ पे लगे होते थे, इस साइड साइकिल के इस साइड लगे होते थे यहाँ पे, ठीक है। वो एक्चुअली इसको घिस रहे होते थे, जब हम ब्रेक्स लगाते थे तो यहाँ पे घिसते थे, जैसे साइकिल रुक जाती थी। अब आजकल के यहाँ पे डिस्क ब्रेक, एक डिस्क लगी होती है, डिस्क ब्रेक्स आते हैं, डिस्क ब्रेक्स। तो आपको वी ब्रेक्स चाहिए कि डिस्क ब्रेक्स चाहिए, उससे भी प्राइस इन्फ्लुएंस हो जाएगा। फिर दोनों साइड चाहिए या सिर्फ एक साइड ही चाहिए, कोई भी आगे या पीछे में, उससे भी प्राइस इन्फ्लुएंस हो जाएगा।
प्राइस भी, क्वालिटी भी, आपका चलाने का एक्सपीरियंस भी, हर चीज़ हर चीज़ ही मतलब इन्फ्लुएंस हो रही होती है। मतलब हम किसी भी चीज़ का प्राइस कैसे सेलेक्ट करते हैं? एक अच्छे प्राइस पे हमको एक अच्छी चीज़ मिले मतलब मैक्सिमम क्वालिटी। एक्चुअली हम चाहते हैं कि हम दस हज़ार दे रहे हैं तो दस हज़ार में जितनी क्वालिटी आ सकती है उतनी क्वालिटी हमें मिलना चाहिए। तो मैं आपको यही बताने की कोशिश कर रहा हूँ मतलब एक ताकि आप एक बेंच मार्क सेट कर सको कि आपको अभी जो साइकिल परचेज करना चाहते हो उसमें आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए, उसमें आपको फ्रेम कैसा चाहिए, व्हील्स कैसे चाहिए, गियर्स कितने चाहिए, इस साइड चाहिए या इस साइड चाहिए या एक मतलब सॉरी इस साइड चाहिए या इस साइड चाहिए या सिर्फ इसी साइड चाहिए, ठीक है। गियर्स के बिना भी आप साइकिल चला लोगे, आपको ब्रेक्स we breaks चाहिए, डिस्क ब्रेक्स चाहिए, गियर शिफ्टर भी हम गियर शिफ्टर आपको शिमानो ब्रांड के चाहिए, दूसरे ब्रांड के चाहिए। फिर आपको उसमें जो साइकिल का जो टायर होता है वो ऑफ रोड ऑफ रोड के चाहिए, ऑफ रोड के लिए चाहिए, रोड के लिए चाहिए, दोनों के लिए हाइब्रिड टायर्स चाहिए, या फिर जो फैट टायर्स आते हैं वो चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं जो इन्फ्लुएंस कर रही होती हैं साइकिल की चीज़ों को। फिर गियर्स में भी एक चीज़ हमको देखने को मिलती है, जो हम गियर्स डालते हैं वो हम ऐसे ही नहीं डाल सकते, मतलब जो फर्स्ट गियर है उसके साथ सेवन्थ गियर नहीं डाल सकते, मतलब पीछे एक से लेकर सात तक गियर्स होते हैं, तो पीछे अगर हमने एक फर्स्ट पे चला रहे हैं और हम आगे जो गियर होता है ना, पीछे हम लोग फर्स्ट पे चला रहे हैं तो आगे भी फर्स्ट ही होगा, मतलब आगे फर्स्ट है तो पीछे हम एक दो तीन तक गियर्स डाल सकते हैं। आगे अगर सेकंड है तो हम थ्री फोर फाइव का गियर डाल सकते हैं, आगे अगर थर्ड है तो हम फाइव सिक्स सेवन। बेसिकली हमें प्रोपोर्शनेटली गियर्स डालने पड़ते हैं, हम ऐसे नहीं कर सकते कि मतलब आगे पहला है और पीछे सेवन्थ है। तो बेसिकली क्या होता है, जो साइकिल की चेन होती है ना वो मतलब एकदम सीध में नहीं रह पाती। जब आप उसको यहाँ से बैठ के देखोगे ना तो आप चेन को देखोगे साइकिल की तो वो एकदम सीधी नहीं रह पाती, वो थोड़ी टिल्ट हो जाती है, जिससे ना ये गियर सेट गियर सेट जो होता है ख़राब हो जाता है। ऑब्वियस ही बात है कि आप गियर साइकिल ले रहे हो और नॉन गियर साइकिल ले रहे हो, उसमें कॉस्ट को अच्छा खासा फ़र्क पड़ता है, तो मतलब गियर सेट काफ़ी महंगा आता होगा, तो उसको भी तो आप प्रोटेक्ट करके रखोगे ना, तो आपको साइकिल ऐसे ही चलानी होती है। मतलब आगे पहला गियर डाला हुआ है तो पीछे वन टू थ्री, आगे सेकंड है तो पीछे थ्री फोर फाइव, आगे थर्ड है तो पीछे फाइव सिक्स सेवन। अब इसमें ये इनका भी क्या रहता है, जैसे आप जब बाइक स्टार्ट करते हो या गाड़ी स्टार्ट करते हो तो पहले गियर से करते हो, तो यहाँ पे पहला गियर और यहाँ पे एक दो तीन गियर। यहाँ पे गाड़ी क्या एकदम हल्की रहती है, आपकी जो साइकिल है वो एकदम लाइट वेट होती है, आपको ज़्यादा पैडलिंग करनी पड़ती है पर वो बहुत ईजिली होता है, आपको एफर्टलेस पैडलिंग होती है। बस मतलब आपको ये लगेगा कि आपको आपको पैडलिंग ही करनी पड़ रही है, कोई एफर्ट नहीं डालना होता, मतलब हल्का सा ही वेट करोगे आपकी पैडलिंग होती होती जाएगी। फिर जैसे ही आगे बढ़ते चले जाओगे प्रोपोर्शनेटली, जैसे ही आगे बढ़ते चले जाओगे आपकी पैडलिंग थोड़ी मुश्किल होती चली जाएगी। पर जैसे जैसे पैडलिंग मुश्किल होगी ना, पैडलिंग करते करते आप डिस्टेंस ज़्यादा कवर करोगे। जब आप सेवन्थ और थर्ड पे होगे ना, आपको कम से कम पैडलिंग में आप ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर पाओगे, एफर्ट्स भी ज़्यादा लगेंगे। मतलब जैसे आप आगे बढ़ते रहोगे, आ गया पेन, जैसे आप आगे बढ़ते रहोगे आपकी पैडलिंग कम होती रहेगी, एफर्ट्स बढ़ते रहेंगे, पैडलिंग कम होती रहेगी, एफर्ट्स आपके जो है बढ़ते रहेंगे। सॉरी, आपकी जो पैडलिंग है वो कम होती रहेगी। जैसे जैसे गेयर्स गेयर्स आप प्रोपोर्शनेटली इस साइड आते रहोगे, आपकी जो पैडलिंग है, पैडलिंग आपकी कम होती रहेगी, पर जो आपके एफर्ट्स हैं, जो आपको जान लगानी पड़ रही है, वो बढ़ती रहेगी। यहाँ पे सबसे कम जान लगानी पड़ेगी, यहाँ पे मतलब एक बीच का लेवल आ जाता है, मीडियम लेवल आ जाता है, पैडलिंग में भी और एफर्ट्स में भी। और यहाँ पे सेवन और थ्री होगा तो एकदम मैक्सिमम पैडलिंग, मतलब ज़्यादा एफर्ट्स डालने पड़ेंगे पैडलिंग के लिए, और पैडलिंग कम करनी पड़ेगी। मतलब यहाँ पे पैडलिंग कम करने का मतलब है कम पैडलिंग में, कम पैडलिंग में आप ज़्यादा डिस्टेंस कवर करोगे, डिस्टेंस डिस्टेंस ज़्यादा कवर करोगे, मतलब कवरेज ऑफ डिस्टेंस बढ़ता जाएगा। यहाँ पे पैडलिंग ज़्यादा करनी पड़ रही है, डिस्टेंस कम कवर होगा। तो क्या कहते हैं, ज़्यादातर लोग बोलते हैं अगर आप अप हिल में जाते हो, लोग क्या बोलते हैं बेसिकली, मतलब अप हिल में अगर आप चढ़ जाते हो, मतलब स्लोप है, ठीक है, अप हिल है, तो आप ये वाला गियर्स रखोगे वन टू थ्री, यहाँ पे वन, तो आपको ईजिली आप उस पर चढ़ जाओगे, ठीक है। तो हमने फ्रेम डिस्कस कर लिया, व्हील्स डिस्कस कर लिए, गियर्स डिस्कस कर लिया। गियर्स में भी शिमानो या अदर चाहिए। हमने हम बाइक के जो टायर्स होते हैं, ऑफ रोड व्हील्स वगैरह वगैरह, ये भी डिस्कस कर लिया, गियर शिफ्टर डिस्कस कर लिए। अब मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दे सकता हूँ कि आप कौन सी साइकिल ले सकते हो। जैसे आपको कुछ नहीं चाहिए, आपको मतलब एक बेसिक साइकिल चाहिए, आपको स्टील का फ्रेम चल जाएगा, यहाँ पे गियर्स भी नहीं चाहिए, टायर्स नॉर्मल चाहिए, ठीक है, कुछ नहीं चाहिए आपको, तो आप बिटविन की साइकिल ले सकते हो। एक बिटविन ब्रांड आता है, उसमें फाइव थाउजेंड रुपीज़ में आपको साइकिल मिल जाएगी, पाँच हज़ार रुपये में साइकिल मिल जाएगी। वो कुछ नहीं होता, बस एक प्लेन साइकिल होती है, आपको वी ब्रेक्स मिलेंगे सिंपल, ट्वेंटी सिक्स इंच का शायद टायर होता है उसका एकदम, या उससे छोटा तो होता ही नहीं होगा, खैर ट्वेंटी सिक्स इंच का टायर होगा आपका, एकदम सिंपल साइकिल होगी, कोई भी चीज़ नहीं होगी। मतलब पहला पहला ऑप्शन रहेगा steel frame, twenty six inch का व्हील, गियर्स नहीं होंगे, गियर्स नहीं होंगे, मतलब यहाँ पे आगे भी वी ब्रेक्स मिलेंगे और ब्रांडिंग में गियर होंगी तो गियर शिफ्टर मिलेंगे क्यों, और ये टायर्स कौन से मिलेंगे कुछ नहीं पता मुझे। मतलब टायर्स जो स्टार्टिंग होती है ना वो फाइव थाउजेंड से हो जाती है। मतलब एक बिटविन अच्छा ब्रांड है, काफ़ी लोग चलाते हैं इसकी साइकिल, मतलब काफ़ी लोगों ने ले रखी है। स्टार्टिंग बिटविन से हो जाती है, मतलब अगर आपको कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ प्लेन साइकिल चाहिए, आप बिटविन की साइकिल परचेज कर सकते हो, किसी भी मॉल में जाओ आपको मिल जाएगी, फाइव थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगी। बाकी आपके बार्गेनिंग स्किल्स के ऊपर है, उससे कम करवा सको। अब आती है बात आती है मेरे पास जो साइकिल है वो, ठीक है, जो मैंने परचेज़ कर रखी है। उससे पहले मैं देख लेता हूँ मैं कोई चीज़ भूल तो नहीं रहा जो मैं बता सकता था। हाँ, एक चीज़ और, आपकी ये सीट मतलब आपको ट्वेंटी सिक्स इंच का टायर चाहिए ट्वेंटी सेवन या ट्वेंटी नाइन इससे अगर आपकी हाइट कम भी है ना, आप सोच रहे हो अगर आपकी हाइट कम है तो मैं ट्वेंटी इंच का इंच का टायर लेके क्या करूँगा? व्हील्स लेके क्या करूँगा? क्योंकि मेरी हाइट कम है। पर ऐसा कुछ नहीं है, ये जो सीट है ना एडजस्ट हो जाती है। आपकी हाइट कम भी है ना तो भी आप twenty six twenty nine inch का टायर व्हील्स भी लोगे तो भी आप उसको मैनेज कर लोगे ईजिली मतलब मुश्किल नहीं आएगी उसमें। तो you can purchase twenty six twenty seven point five और twenty nine as per your budget but ये चीज़ नहीं कि मतलब ट्वेंटी नाइन इंच मेरी हाइट छोटी है, मैं नहीं ले सकता, ऐसा कुछ नहीं है। ट्वेंटी नाइन इंच लो, आराम से लो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। पर जो ये सीट की हाइट होती है ना, ये वेरी करती है, आपको सीट की हाइट क्या रखनी है। एक्चुअली जो आपको सीट की हाइट होती है, जब आप यहाँ पे खड़े होगे ना, जब यहाँ पे पैर आपका टच होता है ना, खड़े होते हो तो आपकी वेस्ट लाइन जो होती है, वेस्ट लाइन पे सीट की हाइट आनी चाहिए। ये जो सीट है ना, वो वेस्ट लाइन पे आपके होनी चाहिए। अगर वेस्ट लाइन पे नहीं है तो उसको एडजस्ट कर लो। वेस्ट लाइन पे क्यों होती है? क्योंकि जब आपको उसको व्हील को रोटेट करते हो ना, जब आपका पैर नीचे आता है तो आप एकदम स्टैंडिंग पोजीशन में आ जाते हो। ऐसा होना चाहिए मतलब स्टैंडिंग पोजीशन मतलब एक वॉक लाइक फीलिंग आनी चाहिए कि आप चल रहे हो साइकिल पे मतलब साइकिल चला रहे हो, पर बेसिकली वॉक मतलब जब चलते हैं ना तो पैर हमारे स्ट्रेट रहते हैं तो वैसे मतलब जब व्हील को ऊपर लेके जाओगे, नीचे लेकर आओगे तो पैर एकदम स्ट्रेट रहेगा। तो मतलब आपको ये ऐसे सेट करके रखना है कि आपका जो पैर पैर है वो एकदम जब नीचे लेके जाओ तो स्ट्रेट हो जाए। ये वेस्ट लाइन पे सेट होता है जो होती है ये मतलब सीट जो होती है हमारी। अब जो मेरे पास साइकिल है रेले ब्रांड की है नवारो एक रेले ब्रांड है ब्रिटेन का। मतलब मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा इसकी। ये इंडिया में एक इंडियन ब्रांड है सन क्रॉस करके। सन क्रॉस इसकी सन क्रॉस ने इसकी डिस्ट्रीब्यूटरशिप ले रखी है रेले ब्रांड की। ये ब्रिटेन का ब्रांड है, काफ़ी फ़ेमस ब्रांड है। रेले ब्रांड में एक मतलब क्या कहते हैं मॉडल है नवारो करके, नवारो। तो मैंने वो परचेज़ करी थी अभी रिसेंटली। तो मुझे इसमें नवारो में क्या क्या चीज़ें मिली थी, मुझे इसमें ट्वेंटी नाइन इंच बता देता हूँ आपको। तो आप एक मतलब एक बेंच मार्क सेट कर सकते हो कि हाँ मुझे इतने में इतना तो मिल ही जाएगा क्या, तो एक बेंच मार्क सेट कर सकते हो। मुझे ट्वेंटी नाइन इंच के टायर्स मिले थे व्हील्स, ठीक है, मुझे ट्वेंटी नाइन इंच के व्हील्स मिले थे और पीछे मुझे सेवन गियर्स मिले थे, सेवन गियर्स मिले थे। आगे मुझे थ्री गियर्स मिले थे, ठीक है। ये जो फ्रेम है मुझे स्टील का मिला था, स्टील का मिला था। और ये जो गियर्स हैं वो मुझे शिमानो के मिले थे। गियर शिफ्टर भी मेरा शिमानो का था। और मैंने, मुझे ऑप्शन दिया गया था कि मैं हाइब्रिड टायर्स भी ले सकता हूँ और ऑफ रोड टायर्स जो होते हैं उसके वो भी ले सकता हूँ। तो मैंने ऑफ रोड ही लिए थे, मुझे वही अच्छे लगे। एक्चुअली साइकिल में आती है ऑफ रोड ही है, क्योंकि एम टी बी बाइक्स में आती है, तो ऑफ रोड ही आए थे, मैंने ऑफ रोड ही ले लिए थे।
और क्या चीज़ है? शिमानो। ब्रेक्स मुझे डिस्क ब्रेक्स मिले थे, ठीक है? और दो, वो भी बोथ साइड्स, दोनों साइड डिस्क ब्रेक्स मिले थे। यहाँ पे भी डिस्क था और पीछे भी डिस्क था, ठीक है? मतलब इतनी चीज़ें मुझे मिल गई थी और ट्वेंटी नाइन इंच के टायर्स थे। तो ये मुझे कॉस्ट पड़ा था अराउंड, ये एक्चुअली इसका जो अगर आप ऑनलाइन देखोगे आपको कुछ उन्नीस हज़ार या बीस हज़ार दिखा रहा होगा। सन क्रॉस की साइट पे जाना, वहाँ रेले ब्रांड होगा, वहाँ पे जाओगे नवारो चेक करना, कुछ अठारह उन्नीस हज़ार रुपये आ रहा होगा ट्वेंटी नाइन इंच टायर्स के साथ। मतलब देख लेना ट्वेंटी नाइन इंच के टायर्स हैं या फिर ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव के हैं, ट्वेंटी सिक्स के हैं। मतलब ये कुछ बारह तेरह हज़ार से स्टार्टिंग हो जाती है इसकी और उन्नीस हज़ार तक जाती है। तो मुझे ये पड़ा था, मैंने बार्गेनिंग वगैरह करके मैंने सोलह हज़ार पाँच सौ में ले ली थी, सिक्सटीन हंड्रेड फाइव हंड्रेड में ले ली थी ये साइकिल, ठीक है। तो वो आपकी बार्गेनिंग स्किल्स के ऊपर है, आप कितने में परचेज कर सकते, कितने में डील क्रैक कर सकते हो। स्टार्टिंग तो वो उन्नीस हज़ार से करेगा अगर आपको ट्वेंटी नाइन टायर्स में चाहिए तो। और आपको ये दोनों जगह डिस्क ब्रेक्स चाहिए, गियर्स भी सब कुछ चाहिए, चीज़ें कम करते रहोगे वो आपको प्राइस कम करता रहेगा, ठीक है। तो ये मुझे पड़ा था, मतलब आप एक बेंच मार्क सेट कर सकते हो। उसके बाद ना मुझे और कोई एसेसरीज़ नहीं मिली थी, मुझे ये पीछे के और आगे के मड गार्ड्स भी नहीं मिले थे। अगर आप पीछे के आगे के मड गार्ड लोगे तो साइकिल की कॉस्ट उससे भी इन्फ्लुएंस होगी। मुझे कोई मड गार्ड नहीं मिले। यहाँ पे एक पानी की बॉटल रखने के लिए स्टैंड बनता है, वो भी नहीं मिले, वो मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का। उसके बाद यहाँ पे एक लाइट लगती है, मुझे वो भी नहीं मिली, ऑनलाइन वो भी परचेज़ करना पड़ेगा, उस दो सौ ढाई सौ रुपये की आती है वो लाइट। ये मड गार्ड भी डेढ़ सौ डेढ़ सौ दो सौ रुपये में आ जाते हैं। फिर मुझे यहाँ पे सिर्फ एक हॉर्न मिला था बस, जो फ्री था उनके हिसाब से, एक हॉर्न दिया गया था बस, और कुछ नहीं था। बाकी यहाँ पे जो एसेसरीज़ में जो मेन आता है, एक यहाँ पे हॉर्न होता है, लाइट होती है, यहाँ पे पानी का स्टैंड होता है बॉटल रखने का, यहाँ पे एक पाउच होता है, वो भी ऑनलाइन मिलेगा, पाँच सौ छः सौ रुपये का आता है, जिसमें फ़ोन वगैरह सब आ जाता है और दो तीन अलग से चीज़ें रखने के लिए और स्पेस भी होता है अच्छा खासा। तो मतलब ये सारी चीज़ें हैं, मतलब बेसिकली जो साइकिल की कॉस्ट को अगर आप बिगनर हो तो आपको ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए, जो उसकी कॉस्ट को जो आप परचेज़ करने जाओगे वो इन्फ्लुएंस कर सकती है, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपका एक बेंचमार्क सेट कर दिया, मतलब बेंचमार्क भी किसका, इतने का, कि आपको इतने रुपए में इतनी चीज़ें मिल जाएंगी। मतलब अगर आप साइकिल परचेज़ करना चाहते हो तो एक बेंचमार्क है, इतने रुपए में इस ब्रांड के अंदर आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। पाँच सौ रुपये आगे पीछे हो सकता है, मतलब इस सत्रह हज़ार का मिल जाए आपको, सत्रह हज़ार से नीचे ना जाए वो बंदा, तो वो भी ओके। मतलब इतने रुपए में आपको इतनी चीज़ें मिल जाएंगी। ट्वेंटी नाइन इंच का tyre, steel frame, off road या फिर हाइब्रिड जो भी चाहिए आपको वो मिल जाएगा। शिमानो का था सब कुछ मेरा, गियर शिफ्टर भी शिमानो का था, गियर्स भी शिमानो के थे। यहाँ पे छः सेवन गियर्स थे, यहाँ पे तीन गियर्स लगे हुए थे और डिस्क ब्रेक्स भी थी दोनों जगह, ठीक है। ये Raleigh Navarro brand. Thank you guys. और वैसे मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ कि कैसी दिखती है वो साइकिल।
ये है, ये ऐसी लगती है। ये देखो, यहाँ आगे डिस्क ब्रेक्स लगे हुए हैं, पीछे भी डिस्क ब्रेक लगा हुआ है, ठीक है। ये ट्वेंटी नाइन इंच का टायर है, ये जो इसका साइज़ है ना, ये ट्वेंटी नाइन इंच का है। ये देखो, ये जो स्पाइक्स बने हुए हैं, ये अगर ऑफ रोड लोगे तो ये स्पाइक्स बिल्कुल नहीं होंगे और टायर का साइज़ भी थोड़ा छोटा रहेगा। और ये एम टी बी व्हील्स हैं, तो ये स्पाइक्स थोड़े बड़े हैं इसमें, ठीक है। ये शिमानो के गियर शिफ्टर्स हैं, इसे एक हॉर्न ही मिला है फ्री के नाम पे। ये देखिए, यहाँ पे तीन गियर्स होते हैं और यहाँ पे सेवन गियर्स हैं। ये भी शिमानो के हैं गियर्स, डिस्क ब्रेक्स के साथ। ये रही डिस्क ब्रेक, ठीक है। यहाँ पे भी ट्वेंटी नाइन इसका टायर है। और ये जो सीट है ये आपकी वेस्ट लाइन पे आनी चाहिए साइकिल एकदम प्रॉपर्ली चलाने के लिए। ये भी देखिए, यहाँ पे भी गियर शिफ्टर है शिमानो के लगे हुए हैं। तो I hope you like the video, please like, subscribe, and if you like, अगर if you have any confusion then comment, ठीक है। But please like, like the video, हाँ, and subscribe please. Thank you, I hope you will like it. कोई गलती हो तो माफ़ करना, हाँ। थैंक यू, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं।